ओके, वेलकम स्टूडेंट्स। तो लास्ट लेक्चर तक Surface Tension हमारा पूरा हो चुका है। अभी कुछ एक दो एडिशनल पॉइंट्स हैं, मतलब ये टॉपिक पढ़ाते वक्त तो आपको नजर नहीं आते, लेकिन ये एडिशनल कंसेप्ट पता होना बहुत ज़रूरी है, तभी आप हायर ऑर्डर के न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकते हो। इसमें एक छोटा सा लॉ है, सबसे पहले वो देखते हैं हम, और उसके बाद जो एडिशनल कंसेप्ट है उनकी ओर जाएँगे हम। ओके, तो एक नाम दीजिएगा, एक लॉ है जिसे ज़्यूरिन लॉ कहा जाता है। तो ये लॉ का स्टेटमेंट क्या है देखिएगा, सिंपल लॉ है, the height of rise of liquid, मतलब कितना लिक्विड राइज होगा कैपिलरी ट्यूब के अंदर, ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है उसके रेडियस के साथ। अभी हमने ये प्रूव करके दिखाया कि एच इज इक्वल टू क्या होता है, देखिएगा ऊपर ही फॉर्मूला मैंने लिखा होगा, H is equal to two T cos theta divided by R O G. तो ये एच और आर एक दूसरे को कैसे प्रोपोर्शनल है इन्वर्सली, इसी को ज़्यूरिन लॉ कहा जाता है, कुछ और नहीं इसमें। ओके, तो इसका स्टेटमेंट क्या रहेगा आप देखिएगा, मतलब आपको पता होना चाहिए कि इसी को ज़्यूरिन लॉ कहा जाता है। Okay, the height, the height of rise of liquid, the height of rise of liquid in a capillary, in a capillary tube is inversely, is inversely proportional to the, uh, radius of the capillary tube. तो इसी लॉ को कैपिलरी मतलब, uh, ज़्यूरिन लॉ कहा जाता है। ओके, uh, प्रोवाइडेड दैट, मतलब कब ये रहेगा, इफ टी, टी मतलब Surface Tension, थीटा मतलब एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट, रो मतलब डेंसिटी एंड जी मतलब acceleration due to gravity are constant. तो ये अगर कांस्टेंट रहे तभी H is inversely proportional to R होगा। Okay, so H is inversely proportional to one by R, और फिर uh, ये आर इंटू एच का जो प्रोडक्ट होगा ये कांस्टेंट आएगा अगर uh, ये ऊपर के सभी पैरामीटर कांस्टेंट रहे तो। ओके, मतलब इससे क्या समझ में आता है कि जिस कैपिलरी ट्यूब का रेडियस कम रहा उसमें लिक्विड ज्यादा राइज होगा, और जिस कैपिलरी ट्यूब का रेडियस ज्यादा रहा उसमें लिक्विड कम राइज होने वाला है। Okay, is it okay? This law is clear to all of you. बहुत ही सिंपल लॉ है।
जस्ट आपको पता होना चाहिए, इस वजह से बताया, मतलब इसमें कुछ ऐसा नया कंसेप्ट नहीं है, जो हमने फॉर्मूला ऊपर डिराइव किया है उसी का ये एक्सप्लेनेशन कह सकते हैं हम। ओके, तो ठीक है, आप देखिएगा अभी ये जो दो नेक्स्ट के बीट्स है बहुत इंपॉर्टेंट है। जनरली ऐसे ही बीट्स पर आपको क्वांटिटेटिव एग्जाम में एक क्वेश्चन आता है। अ, आपको बताना है कि मतलब दिया जाता है कि इफ टू, इसे शॉर्ट नोट बोल के लिख कर रखिएगा, स्टार मार्क करके रखना हमारे नीट के लिए या फिर कोई भी क्वांटिटेटिव एग्जाम के लिए। If two bubbles, if two bubbles of radii R1 and R2 coalesce isothermally in a vacuum, then, then the radius of the new bubble will be, तो न्यू बबल का रेडियस क्या होगा? दो, अ, बबल्स हैं जिनका radius, uh, R one and R two है और ये आइसोथर्मली कोलिज हो रहे हैं। कोलिज मतलब एक कंबाइन हो रहे हैं, अ, ये दोनों भी, तो कंबाइन होने के बाद इनका रेडियस आर आएगा। तो आपको बताना है कि आर वन, are to और आर में क्या रिलेशन रहेगा, ऐसा क्वेश्चन दिया जाता है। ठीक है, तो आप देखिएगा, अ, बबल फॉर्म होना, अ, इसमें मतलब, अ, दो प्रोसेस होते हैं, ये छोटे-छोटे बबल मिलकर एक बड़ा बबल फॉर्म होता है, कोलिज होते हैं ये, इसको कोलिजन कहा जाता है। और, अ, कभी-कभी एक बड़ा ड्रॉपलेट छोटे ड्रॉपलेट्स में ब्रेक हो जाता है। तो ये दो प्रोसेस होते हैं, दोनों प्रोसेस में एक प्रोसेस में एनर्जी लगता है तो एक प्रोसेस में एनर्जी रिलीज हो जाता है। ओके, मतलब, अ, जब एक बड़ा सा ड्रॉप, बहुत अच्छे से देखना है कंसेप्ट को, जब एक बड़ा सा ड्रॉप छोटे-छोटे ड्रॉप्स में कन्वर्ट होता है ना, तो एरिया उसका इंक्रीज हो जाता है, सरफेस एरिया उसका इंक्रीज होता है। मतलब, अ, एक, अ, पर्टिकुलर एक बड़ा सा एक, अ, बबल है और उतने ही मतलब, अ, ये जब ब्रेक हो जाता है ना यन, अ, ड्रॉपलेट्स में या फिर यन बबल्स में, छोटे-छोटे बबल्स में, तो ये यन छोटे-छोटे बबल्स का जो एरिया रहता है वो ज्यादा रहता है as compare to our big, big drop. Okay, big drop या फिर जो बबल रहेगा इसका एरिया से इनका एरिया ज्यादा होता है, तो इस प्रोसेस में एनर्जी गेन होता है। ओके, अ, आइसो मतलब थर्मल एनर्जी जो रहेगा हमारे एटमॉस्फेयर का, वो एनर्जी एब्जॉर्ब किया जाता है, तभी ये प्रोसेस ऑकर होता है, अ, ब्रेकिंग ऑफ, अ, बबल और ब्रेकिंग ऑफ ड्रॉपलेट्स। लेकिन, अ, इसका एग्जैक्टली उल्टा होता है, मतलब जब, अ, छोटे-छोटे ड्रॉपलेट्स मिलकर, अ, एक बड़ा ड्रॉपलेट फॉर्म करते हैं ना, तो यहाँ पर एनर्जी रिलीज किया जाता है। तो एक प्रोसेस में एनर्जी रिलीज होता है तो एक प्रोसेस में एनर्जी एब्जॉर्ब होता है। लेकिन, अ, ये किस वे से हम कंबाइन कर रहे हैं, आइसोथर्मली। तो अभी जो मैं डेरिवेशन आपको बताऊंगा ये तभी यूज करना जब आपको वर्डिंग में ऐसा दिया जाए आइसोथर्मली। आइसोथर्मली मतलब पता ही आपको क्या रहेगा, बताओ। थर्मोडायनेमिक्स मैंने आपको पढ़ाया था, आइसोथर्मल प्रोसेस कौन सा होता है बताओ।
आप सभी ने पढ़ा होगा थर्मोडायनेमिक्स, केमिस्ट्री में तो हुआ ही है। Isothermal condition means what, which type of condition? Temperature is constant, right answer है। ओके, अगर टेम्परेचर कांस्टेंट रहा तो उस प्रोसेस को हम आइसोथर्मल प्रोसेस कहते हैं। तो आइसोथर्मल अगर कोलिज होते हैं ना दो, अ, मॉलिक्यूल्स, बबल्स या फिर ड्रॉप्स, तो एट the time ही आपको ये लॉजिक लगाना है, अदरवाइज आप लॉजिक नहीं लगा सकते हो। ओके, तो जब, अ, देखिएगा तो इन दोनों भी मॉलिक्यूल्स का जो प्रेशर और वॉल्यूम का मल्टीप्लिकेशन होगा वो बड़े वाले मॉलिक्यूल्स के साथ, अ, मतलब इक्वल रहने वाला है। पहले मॉलिक्यूल का अगर हम देखते हैं तो प्रेशर P1 होगा और वॉल्यूम V1 होगा, प्लस दूसरे जो, दूसरा जो मॉलिक्यूल है उसका, अ, मतलब, अ, प्रेशर P2 होगा और वॉल्यूम V2 होगा। ये दोनों कंबाइन होकर एक बड़ा सा, अ, ड्रॉप फॉर्म कर रहे हैं जिसका प्रेशर P और वॉल्यूम V रहेगा। Is it okay? तो आप प्रेशर, अ, तीनों कंडीशन में लगभग मतलब, अ, अलग-अलग रहेगा और वो हम, अ, ड्रॉपलेट्स होने के कारण आपको पता है ड्रॉप का जो प्रेशर होता है वो 40 बाय आर वन इस वे से हम निकालने वाले हैं। ओके, और वॉल्यूम इसका रहेगा four by three pi R one cube, is it okay? पहले ड्रॉपलेट के लिए। दूसरे ड्रॉपलेट का pressure 40 by are to होगा और, अ, वॉल्यूम उसका रहेगा, अ, four by four by three pi R two cube is equal to, okay, क्या आने वाला है फिर देखिएगा आप आगे, अ, is equal to pressure यहाँ पर भी 40 बाय are आएगा, ओके, और, अ, four by three pi R cube, okay. तो आप जस्ट इसे सॉल्व कीजिएगा, फाइनल आंसर मिल जाएगा। ओके, अब देखिएगा 40 जो भी कॉमन पार्ट रहेगा इन दोनों में से निकाल सकते हैं हम, वो इजीली कट होगा। अ, 40 और 4 पाई ये कॉमन आउट कर सकते हैं हम, 4 pi by three, okay, 4 pi by three, 4 pi by three और 4 पाई बाई थ्री, तो ये डायरेक्टली कट हो जाएगा। जो भी कॉमन पार्ट नजर आ रहा है तीनों में, 4 by three pi, 4 by three pi, forty, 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 okay, तो ये सब पार्ट कट हो जाएगा। ठीक है, अब रहा सवाल पहले ब्रैकेट में क्या बचेगा, आर वन और ये आर वन क्यूब है तो आर वन स्क्वायर बन जाएगा। तो पहले ब्रैकेट में आर वन स्क्वायर आएगा, दूसरे ब्रैकेट में R two square is equal to R square आने वाला है। तो जो बड़ा मॉलिक्यूल होगा ना उसका रेडियस आप कैसे निकालोगे, under root of R one square plus R two square के साथ, is it okay? तो ये शॉर्ट ट्रिक याद, याद रखना, डायरेक्टली ये फॉर्मूला आपको यूज करना है ऐसे कंडीशन में। ओके, तो ये याद रखना है आपको, कुछ ज्यादा शॉर्ट ट्रिक नहीं है इसमें, एक या दो ही है। अ, ये पहला तो हमारा हो ही गया है उसमें, तो ये डायरेक्टली याद रखोगे तो थोड़ा, अ, डेरिवेशन करते वक्त थोड़ा मतलब इतना स्टेप हमारा बच जाएगा, इतना वक्त कम हो जाएगा। तो ऐसे केसेस में अगर दो रेडियस दिए तो generally R one under root of R one square plus R two square से आप फाइनल आंसर निकाल सकते हो। Is this concept clear to all of you? आ गया समझ में? ये पहला शॉर्ट ट्रिक है। दो अगर, अ, बबल्स जिनका radius R one and R two है, ओके, और ये कंबाइन हो रहे हैं आइसोथर्मली, कोलिज हो रहे हैं, तो फिर एट that time जो बड़ा वाला बबल फॉर्म होगा उसका रेडियस are कैसे निकालेंगे हम, under root of R one square plus R two square से। Is it okay? अभी वैसे ही और एक कंसेप्ट है, ये स्पेशल पॉइंट है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अ, ये रहेगा if two bubbles If two bubbles of radii R1 and R2, uh, कैसा दिया है, R1 का वैल्यू, uh, कम है और R2 का वैल्यू ज्यादा है, R2 is greater than R1, came in a contact with each other, came in a contact with each other, then the radius of curvature of the common surface. तो radius of curvature of the common surface हमें निकालना है। ओके, मतलब, अ, ये कैसा कैसे आप देखिएगा, दो बबल्स हैं, ये पहला बबल है जिसका रेडियस आर वन है और एक दूसरा है, अ, बबल जिसका रेडियस are to है। ये दोनों घूमते घूमते आ रहे हैं एक दूसरे की तरफ। ओके, और are to का वैल्यू ज्यादा है as compare to R one, तो जैसे ये कंबाइन हो जाएँगे ना तो वहाँ पर कुछ ऐसा पिक्चर दिखेगा, उनका जो कुछ पार्ट होगा ना ये कंबाइन होता है ऐसा, कुछ पोर्शन इन दोनों का क्या हो जाएगा वहाँ पर कंबाइन हो जाएगा। ओके, तो ये जो पोर्शन रहेगा ना इसका जो रेडियस रहेगा ये अलग रहता है बाकी इन दो ड्रॉप्स की वजह से, मतलब ड्रॉ, ड्रॉप के कंपैरिजन में। और इस प्रोसेस में क्या होता है, जो छोटा वाला बबल होता है ना उसके अंदर प्रेशर ज्यादा होता है और बड़े वाले बबल का जो प्रेशर होता है, अ, वो थोड़ा कम होता है क्योंकि उसका साइज बड़ा होता है इस वजह से। तो प्रेशर आपको पता है हायर पॉइंट से लोअर पॉइंट ट्रैवल होता है, तो छोटे ड्रॉप से प्रेशर ट्रांसफर किया जाएगा बड़े वाले ड्रॉपलेट में, तो बड़ा वाला ड्रॉपलेट और भी बढ़ सकता है इस प्रोसेस में। ओके, तो, अ, फिर इस केस में अगर आंसर निकालना है तो पहले वाले ड्रॉप का प्रेशर पी वन एज्यूम करते हैं, दूसरे वाले का पी टू, पी वन का वैल्यू बड़ा रहेगा, इस वजह से P one minus P two is equal to अगर हम करते सॉल्व तो इसका आंसर आएगा फोर्टी बाय आर. ओके, और मतलब रिजल्टेंट ड्रॉप का रेडियस आर है और ये बड़ा वाला जो ड्रॉप रहेगा ना इसका रेडियस आर है, वही हमें निकालना है। और इन छोटे छोटे ड्रॉप्स का बबल्स का radius R one and R two है, तो फिर ये फोर्टी बाय आर किसके साथ इक्वल आएगा, बड़े वाले पहले वाले ड्रॉप का जो प्रेशर होगा वो हम ऐसे निकालेंगे forty by R one minus forty by R two is equal to क्या आएगा फोर्टी बाय आर. तो फोर्टी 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 कैंसिल हो जाएगा और फाइनली आंसर मिलने वाला है आर इज इक्वल टू मतलब one by R is equal to क्या आएगा one by R one minus one by R two. तो ये रहेगा फाइनल आंसर। तो जो बड़ा वाला ड्रॉपलेट बाद में फॉर्म होगा, ओके, ये प्रोसेस होने के बाद, तो उसका जो रेडियस रहेगा आर, आ, उसे निकालने का ये फॉर्मूला रहेगा। तो इसे अगर हम सॉल्व करते हैं तो आर का वैल्यू क्या आएगा, देखिएगा R one into R two मतलब रेसिप्रोकल करके divided by R two minus R one. हमेशा ये are to बड़ा रहेगा, आर वन छोटा रहेगा, इज ओके. रेडियस कभी भी निगेटिव में नहीं आएगा। तो are to का वैल्यू बड़ा है तभी, अ, मतलब जो वैल्यू बड़ा रहेगा आपको दिए जाएँगे कि दो बबल है, एक का रेडियस फोर सेंटीमीटर है, दूसरे का फाइव है, तो बड़ा वाला रेडियस किसका लेना, are to का। ओके, हमेशा इस आंसर को प्लस ही लाना। ओके, is it okay. तो दोनों भी शॉर्ट ट्रिक समझ में आ गए। पहला वाला केस कब यूज करना, दो ड्रॉप अगर आइसोथर्मली कोलिज होते हैं तो ऊपर वाला formula R is equal to under root of R one square plus R two square. और ये दो ड्रॉप्स अगर, अ, क्या होने वाले हैं, एक, अ, कॉमन पार्ट उनका अगर रहता है, ओके, दोनों एक दूसरे के साथ जस्ट, अ, टच हुए हैं, कुछ उनका सरफेस कॉमन है इन दो ड्रॉप्स का, तो एट that time वो जो बड़ा वाला ड्रॉपलेट फॉर्म होगा, ओके, जो कॉमन सरफेस रहेगा उसका जो रेडियस रहेगा आर, ये अगर निकालना है आपको तो फिर उसका ये फॉर्मूला रहेगा। Is it okay? तो इन दोनों बिट्स पर अभी के अभी क्वेश्चन ले लेते हैं, तो कुछ ज़्यादा सस्पेंस नहीं रखते कि इसके ऊपर क्वेश्चन कैसे आएँगे क्या आएँगे। अब तुरंत आंसर देना, ओके, फटाफट। ठीक है, तो मिल गया एक क्वेश्चन, दूसरा भी मिल गया। ठीक है, लिखिएगा, a soap bubble, a soap bubble in a vacuum has a radius of 3 centimeter and 4 centimeter, मतलब दूसरे and another and another soap bubble in a vacuum has a radius 4 centimeter. If, if the two bubble coalesce under isothermal condition, then the radius of the new bubble is. तो बताओ क्या रहेगा, ऑप्शन देने की जरूरत है। ठीक है, ऑप्शन लिखने दो मुझे, 2 मिनट वेट करो। 2.3 सेंटीमीटर बी ऑप्शन रहेगा, 4.5 सेंटीमीटर सी ऑप्शन रहेगा, 5 सेंटीमीटर और डी ऑप्शन रहेगा 7 centimetre. So which op-, which option is correct? ठीक है, राइट आंसर है ठीक है, राइट है, सभी स्टूडेंट कीजिएगा सॉल्व। ठीक है, so right option is C. Okay, five centimetre अभी कुछ भी बताने की जरूरत नहीं है। आर वन का वैल्यू थ्री सेंटीमीटर है, are to का फोर सेंटीमीटर है। तो जो आइसोथर्मली अगर कंबाइन होते हैं तो radius R one square plus R two square से निकालते हैं हम, that is under root of three square plus four square. So that is under root में आएगा नाइन प्लस सिक्सटीन, मतलब ये under root of twenty five, मतलब ये रहने वाला है फाइव सेंटीमीटर। सभी रेडियस सेंटीमीटर में थे तो फाइनल आंसर भी सेंटीमीटर में आ गया। Is it okay? समझ में आ गया कि ये केस कब यूज करना है। आइसोथर्मल देखना है, वरना कभी भी अगर दिया जाएगा तो आप यूज करोगे तो नहीं चलेगा। ओके, मतलब हर एक ट्रिक या फिर हर एक जो फॉर्मूला है जो दिया गया आपको ये किस केस में वैलिड है ये याद रखना। ओके, इसके बाद वो जो दूसरा वाला कंसेप्ट था उसके ऊपर भी कंसेप्ट लेते हैं, मतलब एक फॉर्मूला लेते हैं। ठीक है, कहाँ गया वो? ठीक है, मिल गया। Two soap bubbles, question number second, two soap bubbles of radii R1 and R2 equal to 4 centimeter and 5 centimeter are touching each other, are touching each other over a common surface S1 and S2 shown in figure. Its radius will be, uh, radius मतलब किसका, जो टचिंग सरफेस होगा उसका रेडियस निकालना है। अब ये डायग्राम देखो, उन्होंने ऐसा दिया है। ओके, uh, ये पहला बबल है जिसका रेडियस फोर सेंटीमीटर है। uh, ये कॉमन पोर्शन है S one and S two. Okay, और इसका रेडियस है फाइव सेंटीमीटर। तो ऑप्शन है यहाँ पर, ऑप्शन लिखने दो मुझे, फोर सेंटीमीटर, ऑप्शन बी रहेगा ट्वेंटी सेंटीमीटर, ऑप्शन सी रहेगा फाइव सेंटीमीटर और ऑप्शन डी रहेगा फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। बताओ क्या रहेगा आंसर? ठीक है, ठीक है, जितने भी स्टूडेंट ने आंसर दिया है सभी का राइट है, कुछ भी दिक्कत नहीं है, सभी को समझ में आ रहा है। राइट आंसर इसका। ओके, तो यहाँ पर ये टचिंग पोर्शन है जिसका रेडियस हमें निकालना था, तो ऐसा निकालने का फॉर्मूला डायरेक्ट रेडीमेड बना के दिया है मैंने अभी आपको। आर इज इक्वल टू क्या रहेगा, आर इज इक्वल टू क्या रहने वाला है, R one into R two divided by बड़े वाले रेडियस में से छोटा वाला रेडियस माइनस करना है, R two minus R one, तो four into five divided by five minus one, तो नीचे वन आएगा ऊपर ट्वेंटी आएगा, फाइनल आंसर आएगा twenty centimetre. Is it okay? This concept is clear to all of you? All of you getting this? ठीक है, तो जैसे ये शॉर्ट ट्रिक बताया मैंने अभी आपको, और एक शॉर्ट ट्रिक है उसका भी मतलब लिख कर रखिएगा, उसके ऊपर भी एडिशनल क्वेश्चन आते हैं। ये दो शॉर्ट ट्रिक तो मैंने आपको प्रूव करके बताया कि एग्जैक्टली ऐसा ही क्यों आता है, मतलब ऐसा नहीं कि शॉर्ट ट्रिक सिर्फ बता दिया आपको और काम हो गया, कि एग्जैक्टली ये कैसे मतलब बनते हैं, ये फॉर्मूले क्यों आए, ये भी हमने यहाँ पर मतलब मैंने आपके साथ डिस्कस किया है। तो अभी और एक वैसे एक शॉर्ट ट्रिक है, इसका विदाउट रीजन लिख लेना आप, जस्ट वन मिनट लिखिएगा आप। The force F required to separate two glass plate, the force F, just one minute हाँ मैं भी लिख कर देता हूँ। हाँ फाइव माइनस फोर है वो नीचे, ठीक है ठीक है चलेगा, आपको पता है ना, बस हो गया। तो यहाँ पर फाइव माइनस फोर था, करेक्शन करो, वो हो जाता है गड़बड़ में कभी कभी। ओके लिखो आप, the force F, the force F required to separate, required to separate two glass plates in which a liquid film in which a liquid film of area A, thickness T is enclosed is F. तो, अ, फिर वहां पर फोर्स निकालने का फॉर्मूला आएगा two eighty by small T, two eighty by small T. अब देखिएगा, अ, टू मतलब नंबर है, ए मतलब एरिया है उन ग्लास प्लेट्स का, ओके, अ, उस फिल्म का जो रहेगा। उसके बाद टी मतलब Surface Tension है और स्मॉल टी मतलब थिकनेस है। स्मॉल टी में कंफ्यूज नहीं होना है, स्मॉल टी और कैपिटल टी में। ओके, is it okay?
समझ में आ गया ये बीट? मतलब आपने देखा दो ग्लास के प्लेट्स है और उनके बीच अगर एक वाटर का फिल्म रहा तो फिर ये ग्लास प्लेट इजीली अलग नहीं होते, बहुत सारा फोर्स लगता है उनको एक दूसरे से, अ, बाहर निकालने के लिए, क्योंकि बीच बीच में वैक्यूम क्रिएट हो जाता है, इस वजह से ये दोनों जल्दी से अलग नहीं होते एक दूसरे से। तो दो ग्लास प्लेट जो, अ, एक दूसरे के साथ स्टिक कंडीशन में है, उनको अगर एक दूसरे से अलग करना है तो फिर एट the time, अ, ये शॉर्ट ट्रिक फॉर्मूला आपको यूज करना है। ओके, अभी इसके बाद आप कोई भी अगर बुक उठाकर देखोगे रेफरेंस और इस, अ, टॉपिक के क्वेश्चन आंसर देखोगे तो आपको ऐसा नहीं लगेगा कि ये पार्ट पढ़ा ही नहीं है, वो पार्ट पढ़ा नहीं है, सब पार्ट आपको लगेगा कि ये पढ़ा चुका है और पढ़ा हुआ है। लेकिन अगर इसके ऊपर क्वेश्चन आते हैं, अ, तो डेफिनेटली आपको दिक्कत आ जाता। अभी आपका ऐसा लेवल हो गया है कि आप कोई भी बुक को इजीली फॉलो कर सकते हो जो इसके ऊपर दिया है। मैंने कुछ नोट्स भी आपको सेंड किए थे, है सभी के पास अवेलेबल, तो उसके, अ, बीच के भी आप फॉर्मुलेज मतलब, अ, क्वेश्चन आंसर देखिएगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। अब आपका लेवल ऐसा है कि आप कोई भी क्वेश्चन आंसर सॉल्व कर सकते हो इस टॉपिक का। जो भी पढ़ाने का पार्ट था और जो भी एक्स्ट्रा पॉइंट्स थे जिनमें आपको स्पेशली दिक्कत आ सकता था कि ये टॉपिक पढ़ाने के बाद ही फिर मतलब ऐसे बीट अगर सॉल्व करते हो आप तभी आपको वो, अ, सॉल्व करते आते हैं, तो इस वजह से ये भी बीट्स हमने पहले से ही क्लियर कर दिए। ठीक है, इस बीट पर एक क्वेश्चन लिख लो, उसके बाद फिर लगा तो आज हम स्टॉप करते हैं, नेक्स्ट लेक्चर और भी कुछ क्वेश्चन के साथ आते हैं, तब तक आप पहले से प्रैक्टिस करके रखना। लिखिएगा इस बीट के ऊपर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड, तीनों भी अलग-अलग ट्रिक्स पर क्वेश्चन थे ये। The force required to separate two glass plates of area 10 raised to minus 2 meter square with, with a film of water 0.05 millimeter thick between, between them is, uh, बस इतना ही दिया है क्वेश्चन। और Surface Tension, uh, यहाँ पर हमें लगने वाला है Surface Tension ऑफ वाटर, और वो उन्होंने दिया है zero point zero sorry seventy into ten raise to minus three newton per metre. तो बताओ क्या रहेगा आंसर। ठीक है, ऑप्शन लिखता हूं मैं।
Twenty eight newton, B option है फोर्टीन न्यूटन, सी ऑप्शन है फिफ्टी न्यूटन और डी ऑप्शन है thirty eight newton. Solve this and tell me the answer of this question. Force required to separate two glass plates of area 10 raised to minus 2 meter square with a film of water 0.05 millimeter उसका थिकनेस दिया है, ओके, और Surface Tension का वैल्यू दिया है 40 into ten raise to minus three newton per metre, okay. तो बताओ क्या रहेगा आंसर? ठीक है, राइट आंसर एक आंसर मिल गया, ठीक है, राइट आंसर है, दोनों भी वैष्णवी का बराबर है, प्रांजल का भी बराबर है, ठीक है, राइट आंसर है, ठीक है, कल्याणी कल्याणी का भी आंसर बराबर है। अ, देखिएगा क्या दिया है हमें, force required to separate the glass plate दिया है, तो इसका आंसर डेफिनेटली आपको पता होगा, अ, क्या रहेगा, मतलब formula F is equal to two A T by small T, okay. तो F is equal to two A T by small T, तो टू इंटू ए का वैल्यू माइनस टू दिया था, ओके, और स्मॉल मतलब कैपिटल टी ऊपर था, दैट इज सेवेंटी इंटू क्या था ten raise to minus three, और नीचे जो स्मॉल टी थिकनेस दिया था उसका वैल्यू 0.05 मिलीमीटर है, मिलीमीटर को मीटर करते हैं तो ten raise to minus three, और इस 0.05 को भी हम पॉइंट से अलग कर देते हैं तो फिर वो five into ten raise to minus five रहेगा, तो ये माइनस फाइव मतलब ये माइनस टू माइनस थ्री को खा जाएगा, ओके, और फिर सेवेंटी इंटू टू, कितना आएगा one forty divided by five, five one ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, फोर बचेगा फोर्टी, फाइव एट ज़ा फोर्टी, खत्म, ओके। तो ये आएगा आंसर। Is it okay? समझ में आ गया? तो अभी आज आपको काम करना है कि जो भी मैंने आपको नोट्स भेजे थे उस नोट्स के पीछे आप देखिएगा, अ, Surface Tension के, उसके पीछे आपको क्वेश्चन आंसर नजर आएँगे, अलग-अलग एक्सरसाइज है, उसमें से स्पेशली मतलब उसमें कंबाइन क्वेश्चंस थे, इलास्टिसिटी हमारा जो टॉपिक पढ़ाया था मैंने हाइड्रोस्टैटिक हाइड्रोडायनामिक्स, उसमें से, अ, बाकी के सभी टॉपिक के छोड़ दो और सिर्फ, अ, Surface Tension के प्रॉब्लम निकालो और उतने ही सॉल्व करना। Is it okay?
कुछ दिक्कत किसी को? तो कल वो क्वेश्चन अगर आप सॉल्व करके आते हो और फिर मैं जो क्वेश्चन दूँगा आपको इस टॉपिक से रिलेटेड वो अगर आप करते हो तो फिर आपको और कुछ करने की जरूरत नहीं है। Is it okay? जो पता है वो काम उसी दिन करना, ओके? तो अगले दिन आपको और भी अच्छे से समझ में आएगा। मतलब इस टॉपिक में स्पेशली आप क्या है, ज्यादातर थ्योरेटिकल क्वेश्चन आ सकते हैं, ओके, एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट या फिर स्टार्टिंग के कुछ कोहेसिव एडहेसिव फोर्स पर या फिर कैपिलरी ट्यूब पर। तो ऐसे पहले तो कुछ सेक्शंस में आपको सॉल्व करने पड़ेंगे इस टॉपिक को, अगर परफेक्ट करना है ना आपको तो कुछ स्टार्टिंग के लेवल में आपको थ्योरेटिकल क्वेश्चन करने पड़ेंगे। फिर उसमें अगर आपको लगेगा कि मुझे आ रहा है अच्छे से तो फिर आप जाइएगा न्यूमेरिकल क्वेश्चन की ओर। न्यूमेरिकल क्वेश्चन इसके ऊपर तीन बिट्स पर पूछे जा सकते हैं। वो वर्डन निकालना, ज़्यादा मॉलिक्यूल कंबाइन होते हैं, कोलिज होते हैं, एक बड़ा मॉलिक्यूल फॉर्म करते हैं, उस टाइप का एक पहला टाइप का क्वेश्चन होता है। फिर एक बड़ा सा मॉलिक्यूल दो छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स में, अ, मतलब ड्रॉपलेट्स में या फिर बबल्स में कन्वर्ट हो जाता है, ये दूसरा टाइप का प्रॉब्लम होता है। और कैपिलरी एक्शन, ये जो एच का फॉर्मूला रहेगा उसके ऊपर भी आपको क्वेश्चन आ सकते हैं। तो ऐसे अलग-अलग बिट्स पर आपको क्वेश्चन आते हैं, बस इतने भी किए आपने तो मोर देन इनफ है, ओके। तो कल के लेक्चर में हम इसके ऊपर कुछ और क्वेश्चंस देखेंगे इंटरेस्टिंग, ओके। तो कल का लेक्चर जरूर ज्वाइन कीजिएगा इसका, related to the Surface Tension. तो टॉपिक हमारा ऑलमोस्ट मतलब सभी खत्म हुआ है, सिर्फ प्रैक्टिस पार्ट इसका क्वेश्चन आंसर लेना है हमें, ताकि फिर से हमें इस टॉपिक को दोबारा देखने की जरूरत ना गिरे, ओके। ठीक है, इसे ऐसा वाइंड अप कर दो कि डायरेक्ट नीट का एग्जाम जब आएगा आपका तभी आपको देखने की जरूरत गिरनी चाहिए। इतना आपको हायर लेवल पर करना है। अच्छे से शॉर्ट नोट्स निकाल कर उसका, अ, एक, अ, परफेक्ट नोट्स बनाकर आपके घर में रख दीजिएगा, ओके। मतलब उसे देखते रहिएगा टाइम टू टाइम, वरना आप बोलोगे सर ने कहा है रखना है तो रख दिया, ओके, ऐसा मत करो और टाइम टू टाइम उसको रिवाइज करते रहो, ठीक है। तो आज यही स्टॉप करते हैं हम, नेक्स्ट लेक्चर इसके ऊपर क्वेश्चन आंसर देखते हैं। Thank you. ठीक है, बताता हूँ मैं।